पाँच रुपए के एक बीज ने किसान को मालामाल कर दिया है। जी हाँ, आप सही सुन रहे हैं। जिले के एक किसान ने बाजार से पाँच रुपए का लौकी का बीज खरीद कर लगाया था। इस बीच अब तक पाँच क्विंटल से अधिक लौकी का उत्पादन हो चुका है। किसान को इससे दस हजार से अधिक का मुनाफा हुआ है। खास बात यह है कि लौकी के एक ही पौधे से इतनी संख्या में लौकी उपजी है। एक लौकी की लंबाई तीन से चार फीट है। बांके बाजार प्रखंड क्षेत्र के परसावा गांव के इस किसान की लौकी की चर्चा पूरे जिले में हो रही है। यह पूरी कहानी गया जिले के बांके बाजार प्रखंड क्षेत्र के परसावा गांव के किसान बसंत प्रसाद की है। इन्होंने चार महीने पहले गया के बीधो शरीफ से पांच रुपए पीस लौकी का बीज खरीद कर लाया था। इसके बाद बीज को अपनी बाड़ी में लगा दिया। बीज लगाने के बाद एक महीने के अंदर इसमें फल आना शुरू हो गई। शुरुआती दिनों में लौकी की लंबाई चार से पाँच फीट तक थी, लेकिन अब इसकी लंबाई तीन से चार फीट तक है। किसान ने लौकी के इस पौधे में करीब एक ट्रैक्टर कंपोस्ट डाला था। यही वजह है कि एक लौकी के पौधे से पांच क्विंटल से अधिक लौकी का उत्पादन हुआ है। अभी भी इसमें एक क्विंटल से अधिक उपज होने की संभावना है। पिछले तीन महीने से इसमें फल आ रहे हैं। उम्मीद है कि अगले एक महीने तक इसमें और फसल आएगी। किसान बसंत प्रसाद ने बताया कि चार माह पूर्व बाजार से बीज लेकर लगाया था। इसमें दस हजार रुपए से अधिक का उत्पादन हो चुका है। अभी भी इसमें फल लगा हुआ है। अगले एक महीने तक फल आने की संभावना है। शुरुआती दिनों में लौकी की लंबाई चार से पाँच फीट तक थी। उसे देखने के लिए कई एनजीओ भी इनके घर लौकी देखने आ चुके हैं। लौकी का एक पौधा करीब एक कट्ठा में फैला हुआ है। पांच क्विंटल से अधिक इसमें उपज हुई है।